हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? मैं Deepak kumar आपके अपने YouTube channel gurukul point में स्वागत करता हूं। और आज दोस्तों मैं आपके लिए लेके आया हूं व्यंजन वर्ण। आज हम लोग पढ़ेंगे पूरा व्यंजन। और मेरा सिर्फ आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप किसी भी भर्ती परीक्षा की तैयारी करते हैं तो ये वीडियो मिस मत करिएगा, शुरू से लास्ट तक देखेंगे। और जैसा कि मैंने थंबनेल में जो थंबनेल बना के जो टॉपिक दिया है कि अगर ये वीडियो आपने देख लिया तो ज़िंदगी में व्यंजन वर्ण या varnamala कभी आपको पढ़ना नहीं पड़ेगा, इसकी गारंटी सौ फीसदी है। और व्यंजन वर्ण के पहले अगर स्वर को पढ़ना है तो नीचे इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके लिंक दिया हूं, उसको भी देख लेंगे। यह मेरा सेशन टू का दूसरा वीडियो है, पहला वीडियो मैंने इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, उसको जरूर पढ़ लेंगे। तो मेरा सिर्फ रिक्वेस्ट ये है कि अगर आप इस चैनल को खोले हैं, इस वीडियो को अगर आप देख रहे हैं तो इसको अगर तैयारी करने वाले हैं तो लास्ट तक देखिएगा। मैं आपसे वादा करता हूं varnamala से आने वाले सारे क्वेश्चन की आज धज्जियां उड़ा देंगे हम लोग, ठीक है। आइए दोस्तों शुरू करते हैं। जैसा कि मैं आपको इसके पहले वाले वीडियो में थोड़ा सा पुनरावृत्ति कर दूं तो स्वरों को मैं पूरा कंप्लीट कर चुका हूं, यानी स्वर जो होते हैं उनके विषय में पूरा विस्तृत अध्ययन हुआ है। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उसको जरूर देख लें और फिर अगर इसको आप देखेंगे तो और मजा आएगा, इसलिए रिक्वेस्ट है कि उस वीडियो को भी जरूर देख लें। चलिए आज हम लोग शुरू करेंगे व्यंजन वर्ण। तो हमने कल जो है इसके पिछले वीडियो में पढ़ा था अ से अह तक। तो अ से अह तक जो स्वरों का पूरा बायोडाटा था वो हमने पूरा फिनिश कर डाला था। आज हम लोग व्यंजन को पढ़ने वाले हैं, तो व्यंजन में शुरू होगा क से ज्ञ तक। तो व्यंजन वर्ण किन्हें कहते हैं, पहले इनकी परिभाषा हम जान लेते हैं, ठीक है, कि व्यंजन वर्ण किन्हें कहा जाता है। ठीक, तो परिभाषा जब हम जानेंगे तो परिभाषा एक लाइन का इसका यह है कि वे वर्ण जो स्वरों की सहायता से बोले जाते हों उन्हें व्यंजन वर्ण कहते हैं, और प्रत्येक व्यंजन वर्ण में अ की ध्वनि छिपी होती है। बिना अ की सहायता लिए किसी भी व्यंजन वर्ण का उच्चारण करना संभव नहीं है। फिर एक बार डिफिनेशन सुन लीजिए, अगर डिफिनेशन आपको पता है तो जीवन में कभी नहीं भूलेंगे, ये मैं आपसे वादा करता हूं। वे व्यंजन वर्ण जो स्वरों की सहायता से बोले जाते हों और प्रत्येक व्यंजन वर्ण में अ की ध्वनि छिपी हुई है, बिना अ की सहायता लिए बिना किसी भी व्यंजन वर्ण का उच्चारण करना संभव नहीं है। इतनी बात आपको समझ में आ गई। अर्थात अगर मैं आपसे कह दूं अ, तो अ की ही सहायता ली गई है सारे व्यंजन वर्ण में, तो स्वरों की सहायता ली गई है, ठीक है। तो स्वरों में सबसे ज्यादा जो लिया गया वो अ का लिया गया है। अब देखो अ से अ तक मैंने पढ़ाया था आपको कि स्वर उन्हें कहते हैं जो किसी की सहायता ना ले, और व्यंजन उन्हें कहते हैं जो स्वरों की सहायता ले। जैसे मैं आपसे कह दूं क, तो क में देखिए क धन अ छिपा हुआ है तब होता है क। अब यहाँ से यहाँ क से लेके ज्ञ तक आप पूरा पढ़ डालिए, आप पढ़ते वक्त देखेंगे कि आपके मुख से क बोलेंगे तो अ बिल्कुल निकलेगा, यानी बिना अ की सहायता से किसी भी व्यंजन वर्ण का उच्चारण ही नहीं होगा। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए तो अब हम देखेंगे कि व्यंजन के प्रकार क्या हैं, ठीक। तो चलिए नंबर एक, नंबर एक आपका होता है स्पर्श व्यंजन वर्ण। स्पर्श व्यंजन। अब देखिए स्पर्श से ही पता चलता है, तो पहले हम इसको भी जान लेते हैं कि स्पर्श व्यंजन की परिभाषा समझ लेते हैं। ऐसे व्यंजन वर्ण जो कंठ, तालु, मूर्धा, दंत, ओष्ठ के परस्पर स्पर्श से बोले जाते हों, उन्हें हम क्या कहते हैं? स्पर्श व्यंजन कहते हैं। अर्थात कहने का अर्थ यह है कि स्पर्श मीन्स होता है छूना, यानी कि हमारे कंठ, तालु, मूर्धा, दंत, ओष्ठ के जो स्पर्श छूने से साउंड निकलते हैं उन्हें स्पर्श व्यंजन कहते हैं, ठीक है। कभी-कभी आपसे पूछ देता है कि स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी है, तो इनकी संख्या है 25। कैसे? देखिए यहां से क से लेके प फ ब भ म तक होता है, 5 वर्ग होते हैं इसके, मैं अभी बता रहा हूं। 5 वर्ग में 5 5 वर्ण होते हैं, तो 5 पच्चे 25। कैसे? देखिए 1 2 3 4 5, और इधर से 1 2 3 4 5, 5 पच्चे 25, 25 वर्ण होते हैं। पहला चीज। दूसरा चीज पूछ दे कितने वर्ग होते हैं स्पर्श व्यंजन में, तो 5 वर्ग होते हैं। चलिए अब इन दोनों के बारे में जानते हैं। तो एक को कहेंगे क वर्ग, क्या कहेंगे? क वर्ग। एक को कहेंगे च वर्ग, एक को कहेंगे ट वर्ग, और एक को कहेंगे त वर्ग और एक को कहेंगे प वर्ग। आप सोच रहे होंगे कि सर ये ककहरा पढ़ा रहे हैं, क ख ग घ हम लोग पढ़ेंगे। जी बिल्कुल आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि आपके हर कंपटीशन एग्जाम में varnamala से प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं और हमारी हिंदी राष्ट्रभाषा है, इसलिए भी हमें varnamala जरूर पढ़ना चाहिए, उसके बारे में हर व्यक्ति को पता होना चाहिए। ठीक है, तो देखिए अब एक दो तीन चार पाँच, तो पांच वर्ग हो गए। अब इसको देख लेते हैं, सिद्ध कर लेते हैं पच्चीस वर्ण है कि नहीं है। देखिए एक दो तीन चार पाँच, और इसमें भी पांच, इसमें भी पांच, इसमें भी पांच, इसमें भी पांच, तो पांच इधर और पांच पांच इधर, पांच पच्चे पच्चीस वर्ण हो गए। अब यहां देखिए डिफिनेशन में मैंने बताया कि स्पर्श व्यंजन वे कहलाते हैं जो कंठ, तालु, मूर्धा, दंत, ओष्ठ के परस्पर स्पर्श से बोले जाते हैं। ठीक है, यानी हमारी जो जिह्वा है वो इन सबको स्पर्श करती है। अभी पूरा क्लियर हो जाएगा। तो देखो ये जो क वर्ग है ना, ये कंठ, कंठ से स्पर्श करता है। ठीक है, और च वर्ग जो है यह तालु से स्पर्श करता है। किससे? तालु से करता है। तो कंठ, तालु और ये किससे, ट वर्ग किससे करता है? मूर्धा से करता है। ठीक, अब त वर्ग किससे करता है? दंत से करता है, दांत के स्पर्श से वो निकलता है। और प वर्ग किससे निकलता है? ओष्ठ से निकलता है, यानी ओष्ठ के स्पर्श से निकलता है। चलिए सिद्ध करते हैं। अब यहां पे एक चीज और ध्यान दे दीजिए, यहां पे मैं एक चित्र बना दे रहा हूं जिससे आपको स्पष्ट हो जाए कि हमारा जो है, भाई चित्र नहीं बन रहा है सही से, चलिए फिर कोशिश करते हैं। यही है, ज्यादा बड़ा हो गया। <laughs> चलिए ठीक है, इसको छोटा करते हैं भाई, इसको छोटा करते हैं तो चलिए जैसा भी बना है समझने के लिए काफी है। चलिए अब यहीं से हम जानेंगे कि क्या चीज है, कहां से निकलता है। देखिए क वर्ग जो निकलता है कंठ से निकलता है। अब देखिए कंठ क्या होता है, मैं आपसे बोल रहा हूं क, ख, ग, घ, अंग। देखो ये मेरा कंठ जो है ना यहां से स्पर्श हो रहा है, यानी ये जो है आपका क्या है, कंठ है। मेरी बात समझ रहे हैं, यहां स्पर्श हो रहा है। ठीक, ये समझ में आ गया। चलिए च वर्ग, च, छ, ज, झ, इय। अब देखो बच्चों, ये जो मेरा मुंह खोल दीजिए तो मुंह का जो तालू होता है ना, ये ऊपर वाला हिस्सा, वहां पे पढ़ के देखिए, च छ ज झ इ, जो हमारी जीभ है वो जाके स्पर्श कर रही है तालू को, ठीक है, तो ये तालू यहां हो जाएगा, ठीक। अब आते हैं ट वर्ग मूर्धा। देखो मूर्धा क्या होता है, पढ़िए आप, देखिए ट ठ ड ढ ड़, ये जो दांत है ना, दांत के जस्ट ऊपर जो होता है, जीभ हमारी जहां स्पर्श करती है उसे हम क्या कहते हैं, मूर्धा कहते हैं, यानी ये वाला हिस्सा हमारा मूर्धा हो जाएगा, ठीक है। चलिए त वर्ग, त थ द ध न। देखो जो जीभ है हमारी दांत के पिछले वाले हिस्से में ऐसे ऐसे स्पर्श कर रही है, यानी जो ये दांत हमारा यहां होगा, ये दांत ऐसे होता है ना, तो दांत के इस वाले हिस्से में दंत को स्पर्श करता है। प वर्ग, प फ ब भ म। अब देखो जो मेरा ओठ है वो आपस में ऐसे ऐसे कर रहा है, स्पर्श कर रहा है। मेरी बात समझ रहे हैं? नहीं समझ में आ रहा है तो एक कोशिश कर लीजिए कि प वर्ग बोलिए, प वर्ग के सारे वर्णों को बोलिए और आपका ओठ स्पर्श नहीं होना चाहिए। बोल के देखिए, अगर आप बोल लेंगे तो आपको सौ रुपया इनाम देंगे, पेटीएम कर देंगे आपको, ठीक है। नहीं होगा, मेरी बात समझ रहे हैं? तो ये चीज आपको समझ में आ गया कि कंठ से क वर्ग निकलता है, तालु से च वर्ग निकलता है और मूर्धा से ट वर्ग निकलता है और दंत से त वर्ग निकलता है और ओष्ठ से प वर्ग निकलता है। समझ में आ गई ये बात। ये तो हो गया आपका स्पर्श व्यंजन, ठीक। अब यहीं पे हम जानेंगे क्या, हम यहां पे जानेंगे अल्प प्राण, महाप्राण और यहां पे जानेंगे घोष, सघोष, अघोष, सब पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहां पे देखिए मैं कुछ नंबर सिस्टम डाल देता हूं, एक दो तीन चार पांच, और यहां पे सेम एक दो तीन चार पांच। आपको परीक्षा में कभी-कभी पूछ देता है ना कि निम्न चार विकल्पों में से कौन सा वर्ण महाप्राण व्यंजन है, निम्न चार विकल्पों में से कौन सा वर्ण सघोष है, अघोष है, कंफ्यूज हो जाएंगे। इतना तो सब लोग रट्टा मार के चले जाते हैं, लेकिन सघोष, अघोष, उच्छित, द्विगुण, इसमें डिस्टर्ब हो जाता है। डिस्टर्ब नहीं होना है, बड़े प्यार से आपको पढ़ना है, एकदम शुरू से लास्ट तक वीडियो में बने रहें, आपको समझ में बिल्कुल आ जाएगा। तो देखिए हम पहले क्या पढ़ेंगे, अल्प प्राण पढ़ेंगे, ठीक। देखो अल्प प्राण क्या होता है, पहले मैं यहां पे लिख देता हूं अल्प प्राण, अल्प प्राण व्यंजन, ठीक है। तो देखो अल्प प्राण व्यंजन एक तीन पांच, इसका मतलब समझ रहे हैं, एक तीन पांच, ये कामा है, ठीक है। धन य र ल, व, ये आपका होता है अल्प प्राण व्यंजन। ठीक है, क्या होता है? अल्प प्राण व्यंजन होता है। मेरी बात समझ में आ गई? अब कहेंगे सर ये क्या है नंबर सिस्टम? देखो ये जो एक डाला है ना, ये इसको संकेत करता है, ऐसे जाता है, और जो ऐसे लिखे हैं ये इधर जाता है, यानी इसका तीर इधर जाएगा और जो नंबर सिस्टम है इसका इधर आएगा। कहने का अर्थ ये कि वर्ग का पहला वर्ग ये क च ट त प, ये हो जाएगा अल्प प्राण। तीन यानी इसका ग ज ड द ब, ये हो जाएगा अल्प प्राण। पांच यानी ये पांचवा वर्ण ग अंग इ ड़ न म, ये हो जाएगा अल्प प्राण। कहेंगे सर अल्प प्राण क्या होता है? चलिए हम इसको बता देते हैं कि अल्प प्राण क्या होता है। अल्प प्राण मेरे बच्चों ये होता है कि जिन व्यंजन वर्णों का उच्चारण करने में वायु सबसे कम लगे, यानी बोलने में वायु यानी ऊर्जा जो है सबसे कम लगे। अल्प मीन्स क्या होता है? कम, अल्प प्राण, और महा मीन्स ज्यादा लगे। ठीक है, तो अब इसी का देख लीजिए, अल्प प्राण समझ में आ गया ना, एक तीन पांच। अगर आपको ऐसे समझ में न आए, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, एक ट्रिक यहां बना लीजिए, विषम, विषम, विषम मतलब विषम संख्या याद कर लीजिए लगातार, एक तीन पांच, और य र ल व, तो इसको अंग्रेजी में लिख दीजिए वाई आर एल वी, विषम वाई आर एल वी, इतना याद कर लीजिए, अल्प प्राण आपको पता हो जाएगा। अच्छा लग रहा है तो प्लीज अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो एक लाइक का बटन तो कम से कम दबा दीजिए। चलिए, तो पता चल गया ना, एक तीन पांच धन य र ल व। अगर ऐसे मान लीजिए नहीं याद होता है तो ट्रिक याद कर लीजिए, और वो ट्रिक यह है, विषम याद कर लीजिए और Y R L V, Y R L V, यानी समझ जाएंगे विषम एक तीन पांच, तो ये तो समझ ही जाएंगे कि क और ग और अंग के सारे ऐसे सीरियल वाले वर्ण होंगे, और वाई आर एल वी से वाई से यह हो जाएगा, आर से र हो जाएगा, एल से ल हो जाएगा, वी से व हो जाएगा। समझ में आ गया? अब देखिए, ठीक जब ये समझ में आ गया तो आपको महाप्राण भी समझ में आ जाएगा। अब महाप्राण क्या हो जाएगा? अब देखो महाप्राण क्या बचा, दो बचा, और आपका क्या बचा, चार बचा। तो ये दो और चार को हम क्या कहेंगे, महाप्राण व्यंजन वर्ण कहेंगे। अब महाप्राण किसे कहेंगे? वे व्यंजन वर्ण जो अल्प प्राण के दुगुना समय लें, यानी वायु अधिक लें, उन्हें क्या कहेंगे, महाप्राण व्यंजन। अब देखो कहने का अर्थ यह है कि क जितने समय में बोला जाएगा उसका दुगुना समय लेता है ख, क ख, तो क अल्प प्राण और ख क्या, महाप्राण। चलिए इसको याद करने का ट्रिक क्या हो जाएगा, सम हो जाएगा, यानी दो और चार और धन। अब देखो इसमें महाप्राण में एक चीज और जानिएगा, बड़ा वाला श, फिर एक आता है ख, श, ह। ठीक है, चलिए अगर इसको याद नहीं होगा तो क्या करेंगे, इतना ट्रिक याद कर लीजिए। ट्रिक हो गया सम, लगातार सम, दो और चार सम संख्या हो गया ना, और फिर उसके बाद श को S S S Y, सम एस एस वाई, इतना याद कर लेंगे। महाप्राण सम S S triple S Y, बस इतना याद कर लीजिए। ठीक, तो समझ में आ जाएगा सम लगातार दो सम संख्या यानी दो और चार, तो समझ जाएंगे कि दो का ख छ ठ थ प और चार का घ झ ढ ध भ, और ट्रिपल एस वाई, ट्रिपल से बड़ा वाला स ख श वाई, समझ में आ गया, दो ट्रिक बन गया। तो आपने क्या पढ़ लिया, महाप्राण पढ़ लिया, अल्प प्राण पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे क्या, सघोष, और एक हम पढ़ेंगे अघोष। ठीक, सघोष और अघोष। देखो आप सघोष और अघोष किन्हें कहेंगे ये पहले समझ लीजिए। ठीक, सघोष और अघोष किन्हें कहेंगे। सघोष, जिन व्यंजन वर्णों का उच्चारण करने में श्वसन तंत्रिका में कंपन हो, सघोष कंपन हो तो सघोष वर्ण, आ जिन स्वर सॉरी व्यंजन वर्णों का उच्चारण करने में स्वर श्वसन तंत्रिका में कंपन ही ना उत्पन्न हो तो उन्हें हम क्या कहेंगे, अघोष। अ, अ मीन्स होता है नहीं, तो अ लग जाए तो नहीं मतलब होता है। ठीक है, तो सघोष और अघोष। अब देखते हैं सघोष वर्ण क्या होगा। देखिए सघोष जो वर्ण होता है इसका ट्रिक है 345, ठीक है, और य र ल व, य र ल व, ठीक, और एक वर्ण और जुट जाता है ह। चलिए अब इसको क्या करेंगे, याद तो करना पड़ेगा, तो याद कैसे करेंगे, 345, 345 यानी 1 2 3, इधर का 345 आपका क्या हो जाएगा, सघोष हो जाएगा। यानी ये तीसरा वर्ण, देखो अब इसको ना आप करोगे ग, सघोष, कंपन होगा, क्या, ग घ अंग, देखो कंपन होगा, बोल के देख लो, ज झ इ, लेकिन च और छ बोलेंगे तो कंपन ही नहीं उत्पन्न होगा। ठीक, और य र ल कैसे याद करेंगे, वही ट्रिक याद कर लीजिए, यहां पे 345 और वो याद कर लीजिए Y R L V, L V H, यहां एच याद कर लीजिए, 345 Y R L V H याद कर लेंगे ना, वाई 345, इतना तो याद कर लेंगे कि सघोष 345 Y R L V H, तो एल वी एच से वाई से य, आर से र, एल से ल, वी से व और एच से ह, और 345 से पता लग जाएगा कि ये सारे वर्ण हैं। ठीक, अब देखो इसी का ठीक, अब ये तीन तो आपका हो गया सघोष में, अघोष में आ जाइए तो तीन खत्म हो गया, तो ये तो अघोष होगा नहीं, बचा कौन, वन टू, वन टू बचा, और क्या बचेगा? बड़ा स, ख, श, ये आपका हो गया। वर्णों की संख्या पूछ दे तो सघोष वर्णों की संख्या कितनी? तीन, दो, पांच, ये, और पांच यानी पंद्रह, पंद्रह और पांच कितना हो जाएगा? बीस हो जाएगा। अरे तीन में, ये तीसरे में पांच वर्ण, पांच, पांच दस, पांच पंद्रह, पंद्रह और पांच बीस वर्ण हो गया। इसमें पूछ दे तो एक वर्ण में पांच, पांच दस, दस तीन, तेरह वर्ण। तो संख्या भी हमने याद कर लिया। अब इसको याद करना है तो इसको याद करेंगे तो याद कर लीजिए बारह और यस यस एस ट्रिपल एस, तो बारह से क्या कॉलम पता लग जाएगा, ये वाला और ये वाला आपका हो जाएगा अघोष। समझ में आ गई इतनी बात? अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज लाइक का बटन दबा दीजिए। आज के बाद varnamala कभी आपको पढ़ना नहीं पड़ेगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। इतना तो समझ में आपको आ गया। तो क से लेके म तक हमने पढ़ लिया, अब क्या बच रहा है इसके आगे का देखते हैं। इसके आगे का बचता है स्पर्श व्यंजन के बाद दूसरा व्यंजन का भेद जो होता है अंतस्थ, क्या होता है? सॉरी रुक जाइए, अंतस्थ होता है। क्या होता है? अंतस्थ व्यंजन होता है, ठीक है, अंतस्थ व्यंजन वर्ण। देखो अंतस्थ व्यंजन वर्ण किन्हें कहेंगे कि म के बाद जो व्यंजन वर्ण आता है य र ल व, ठीक है, तो इसका साउंड कहां से निकलता है ये कभी-कभी पूछ देता है। इनकी संख्या कितनी पाई जाती है? चार, ठीक है। तो अंतस्थ का भी ट्रिक याद कर लीजिए, why R L B बराबर फोर, ठीक है। तो वाई से य र ल व संख्या पूछ दे परीक्षा में तो चार। चलिए अब देखते हैं साउंड इसका निकलता है बाबू मेरे किससे? जीभ से, और ये निकलता है तालू से, ये निकलता है दंत से, और ये निकलता है ओष्ठ से। लेकिन एक चीज यहां याद रखिएगा, ये पूरा स्पर्श नहीं करता है, ठीक है। तो अंतस्थ व्यंजन को कोमल व्यंजन वर्ण भी कहते हैं और अर्धस्वर भी कहते हैं, अर्ध व्यं-, सॉरी स्वर नहीं, व्यंजन वर्ण भी कहते हैं, ठीक। कोमल व्यंजन वर्ण भी कहते हैं, अर्ध व्यंजन वर्ण भी कहते हैं, क्योंकि ये जो उच्चारण होता है पूरा स्पर्श नहीं करता है, आधा ही स्पर्श करता है, ठीक है। तो इसलिए इसे क्या कहते हैं? अर्ध व्यंजन वर्ण कहते हैं। इनका उच्चारण स्थान पूछ दे तो जीभ, एल, य निकलता है, र का तालु से, ल का दंत से और व का ओष्ठ से। इतनी बात समझ में आ गई? तो य र ल व, व के बाद क्या आता है? य र ल व श। यानी कि अब हम पढ़ेंगे तीसरा भेद, संघर्षी या ऊष्म व्यंजन वर्ण। ठीक है, ऊष्म व्यंजन वर्ण या संघर्षी व्यंजन यानी श, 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 ह, इनकी संख्या भी कितनी है? चार है। कितनी है? चार है ऊष्म व्यंजन वर्ण का। ठीक है, इसको याद रखेंगे। ऊष्म व्यंजन वर्ण ये क्या होता है? ऊष्म किसे कहेंगे? ऐसे व्यंजन वर्ण जिनका उच्चारण करने में अधिक ऊर्जा और अधिक वायु और घर्षण के साथ निकले, यानी बड़ी ताकत लगाना पड़े, तो उन्हें कहते हैं क्या? ऊष्म व्यंजन वर्ण। समझ में आ गई बात? ठीक। जब समझ में आपको बात आ गई तो आप जब बचपन में रहे होंगे तो पढ़े होंगे, जब ऐसे ककहरा पढ़ते थे ना, क ख ग घ अंग च छ ज झ ञ ट ठ ड ढ ण त थ द ध न प फ ब भ म य र ल व, व के बाद जब श पे आते थे तो ऐसे पढ़ते थे श ख श ह छ त्र ज्ञ, यानी ये चार वर्ण जब आप बोलते थे तो बड़ी ऊर्जा लगती थी। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप अपने घर के बच्चे को खड़ा कीजिएगा और जब क से लेके ज्ञ तक व्यंजन वर्ण पढ़वाएंगे तो जैसे ही स पे आएगा तो ह तक ज्यादा ऊर्जा लगानी पड़ती है, घर्षण के साथ निकलता है, इसीलिए इसको ऊष्म व्यंजन वर्ण कहते हैं। संघर्षी व्यंजन इसलिए कहते हैं कि यह बड़े संघर्ष के साथ निकलता है, बड़ी इसमें ऊर्जा लगानी पड़ती है, संघर्ष मेहनत करना पड़ता है, तब होता है। इतनी बात समझ में आ गई? चलिए अब देखते हैं, इसके बाद संघर्षी व्यंजन हो गया। अब हम पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? हिंद द्विगुज व्यंजन, द्विगुज व्यंजन वर्ण। ठीक है, ये द्विगुज व्यंजन वर्ण क्या होता है? द्विगुज कहते हैं ड़, देखो ड और ढ को ना नीचे बिंदी लगा देते हैं तो ये द्विगुज व्यंजन वर्ण हो जाता है। इनकी संख्या दो है, ये बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, ड और ढ से ऐसे लगा देते हैं ड़ और ढ, तो ये क्या हो जाता है? द्विगुज व्यंजन वर्ण हो जाता है। ऐसे ही देखो एक अयोगवाह कहा जाता है, अयोगवाह किसे? अंग को और अह को। ठीक है, क्यों? इसको अनुस्वार कहते हैं और इसको अनुनासिक कहते हैं। और किशोरी दास वाजपेयी ने इस वाजपेयी जी ने इन्हें क्या कहा था? अयोगवाह कहा था। तो ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में पूछा जाता है। और किशोरी दास वाजपेयी जी को हिंदी का पाणिनि कहा जाता है। ठीक है, चलिए तो हम इरेज करते हैं इसको, स्क्रीनशॉट लेना हो तो इधर का ले लीजिए। तो हमने क्या पढ़ लिया?
द्विगुज व्यंजन वर्ण पढ़ लिया, संघर्षी व्यंजन वर्ण पढ़ लिया। अब हम <coughs> पढ़ेंगे क्या? नासिका व्यंजन वर्ण। नासिका व्यंजन वर्ण। नासिका समझते हैं जो नाक से निकले। देखो जो बच्चों, ये जो मेरा पांचवा वर्ण है ना, अंग, इ, र, न, म, ये क्या है? नासिका वर्ण कहा जाता है, यानी पांचवा वर्ग। क्या कहा जाता है? पांचवा वर्ग। पांचवा वर्ग में क्या हो जाएगा? अंग, इ, र, न, म और अंग। अंग भी नासिका वर्ण में आता है क्योंकि इसकी साउंड नाक से निकलती है और रह का नाक और मुंह दोनों से निकलता है, ठीक है। तो इनकी संख्या कितनी हो गई? ये चार दो छह हो गई। समझ में आ गई बात? न समझ में आए तो नासिका वर्ण पांच धन अंग इतना याद कर लीजिए। तो पांचवा वर्ण सारा जो होता है ना अनुनासिक, अनुनासिका वर्ण होता है, यानी नाक से साउंड निकलता है, ठीक है, जिसमें अंग भी आ जाता है, ठीक। चलिए अब देखते हैं संयुक्त व्यंजन वर्ण। व्यंजन वर्ण। अब देखो संयुक्त व्यंजन वर्ण में क्या हो जाता है? आपका छ, आपका त्र, आपका ज्ञ, आपका स्र, ठीक है। ये संख्या पूछ दे तो चार। अब देखो जो छ है ना, ये क धन ख से मिलके बना है, ठीक है। और ये जो त है, त धन र से मिलके बना है, ये ज धन इ से मिलके बना है, और स्र जो है ये बड़ा वाला श धन र से मिलके बना है। समझ में आ गई बात? संयुक्त मतलब क्या होता है? जुड़ना। ऐसे व्यंजन वर्ण जो दो वर्णों के योग से जुड़ते हैं। तो देखो क और धन श मिल जाता है तो क्या बन जाता है? छ। त और र मिलके, ये आधा त और र मिलके क्या त्र बन जाता है। ज धन य मिलके ज्ञ बन जाता है। श और र मिलके क्या बन जाता है? श्र बन जाता है। समझ में आ गई बात? चलिए अब आते हैं हम hindi varnamala के नए वर्ण पे आते हैं। नए वर्ण देखो hindi varnamala में ना पांच नए वर्ण जोड़े गए हैं। ये व्यंजनों की संख्या कितनी है? तैंतीस, ठीक है। तो नए वर्ण कौन कौन से जोड़े गए हैं? तो यहां देखिए यही है, छ त्र ज्ञ। छ त्र ज्ञ के बाद तीन वर्ण और आते हैं। वो वर्ण क्या होते हैं कि छ त्र ज्ञ और आपका ये जो ना ये ड़ और ढ, ये मिलके हो जाते हैं पांच वर्ण। ये hindi varnamala के पांच नए वर्ण हैं। समझ में आ गई बात? तो आज आपने इस वीडियो में क्या-क्या पढ़ा? आपने पढ़ा स्पर्श व्यंजन, आपने पढ़ा अंतस्थ व्यंजन, आपने पढ़ा संघर्षी व्यंजन, आपने पढ़ा उच्छिप्त व्यंजन। हाँ सॉरी, उच्छिप्त व्यंजन छूट रहा है, देखिए उच्छिप्त ये भी पूछ देता है मेरे बच्चों, ठीक है। इसमें देखो ट वर्ग के पूछा जाता है, ट वर्ग के सारे वर्ण यानी ट, ठ, ड, ढ, अण, ये उच्छिप्त व्यंजन वर्ण हो गया, ठीक है। और आपका अंग इसमें मिल जाता है एक और, संख्या कितनी हो गई? पांच एक छ। तो हमने उच्छिप्त व्यंजन वर्ण को भी पढ़ लिया, द्विगुज व्यंजन वर्ण पढ़ लिया, सघोष वर्ण पढ़ लिया, अघोष वर्ण पढ़ लिया, अल्प प्राण पढ़ लिया, महाप्राण पढ़ लिया, hindi varnamala के नए वर्ण पढ़ लिए, संयुक्त व्यंजन वर्ण पढ़ लिया, कुछ छूटा नहीं। अगर आपको कोई चीज समझ में न आया हो तो कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि सर ये चीज छूट रहा है, ठीक है। अगर आपको कुछ इसमें डाउट है या कुछ और जानना चाहते हैं तब भी आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, ठीक है। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और चैनल को प्रमोट करिए कि आपको आने वाले समय में और भी अच्छे तरीके से आपको ये चीज़ बताया जाए। दोस्तों एक बात और बता दें कि मैंने gurukul point में एक नया प्लेलिस्ट बनाया है, सेशन टू सामान्य हिंदी, जिसमें मैं चैप्टर वाइज हिंदी पढ़ा रहा हूं। चैप्टर वाइज का मतलब varnamala से शुरू किया हूं और एक चैप्टर जो उठा रहा हूं पूरा चैप्टर कंप्लीट कर रहा हूं, ठीक है। तो ये उसमें का दूसरा वीडियो है। पहला वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, स्वर पढ़ाया हूं, उसको जरूर देख लीजिए, फिर व्यंजन को भी देख लीजिए। इसके बाद varnamala में आपको कभी कोई किताब छूना नहीं पड़ेगा। मैं उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि आपको वीडियो पसंद आया कि नहीं आया। इसी के साथ thank you, धन्यवाद।